11 सितंबर 2001, New York City सुबह लोगों को आसमान से तेज आवाद सुनाई देने लगी जब उन्होंने अपने खिड़कियों से बाहर देखा तो ये एक पैसेंजर प्लेन था जो New York के आसमान को छूते हुए इमारतों के बीच से उड़ता हुआ जा रहा था और इससे पहले कि लोग कुछ समझ पाते उससे पहले ही 8 बच कर 46 मिनट पर ये सीधा जाकर फेमस वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बिल्डिंग से टकरा गया लोग अभी भी इस एकसिडेंट को समझने की कोशिश ही कर रहे थे कि दभी सिर्फ 6 मिनट बाद 9 बच कर 3 मिनट पर आसमान में दोबारा से एक आवाज हुई और इस बार भी एक और पैसेंजर प्लेड फुल स्पीड पर आकर दूसरी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बिल्डिंग से जाकर भिड़ गया इसके अलावा उस दिन दो प्लेंस और क्रैश हुए जिन में से एक अमेरिका के पैंटागॉन मिलिटरी हेड़कॉर्टर्स में जाकर क्रैश हुआ जबकि लास्ट वाला पैंसिल्वेनिया के रूरल एरिया में क्रैश हुआ था ये था इतिहास का सबसे बड़ा टेररिस्ट अटैक जो दुनिया के सबसे ताकतवर देश यानि कि अमेरिका पर टेररिस्ट और्गनाइजेशन अलकाइदा द्वारा किया गया था जिस टेररिस्ट अटैक में 6,000 से लेकर 25,000 से जादा लोग इंजर्ड हुए थे और अल्मोस 3,000 की डेथ हो गई थी और अमेरिका को 33 से 36 बिलियन डॉलर्स का नुकसान वा था इस टेररिस्ट अटैक को आज भी दुनिया में 9-11 के नाम से जाना जाता है और इस पूरे अटैक के पीछे सबसे बड़ा नाम था ओसामा बिन लादेन का एक बिलियनियर का बेटा और विजनस अडिनिस्ट्रेशन ग्रैजुएट जिसे पहले तो अमेरिका ने अफगानिस्तान में USSR के खिलाफ लड़ने के लिए फंडिंग की एडवांस वेपन्स दिये बट कई डिफरेंट सीरीज अफ इवेंट के चलते वही ओसामा बिन लादेन बाद में अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन बन गया ओसामा के एक बिलीनेर और बिजनस ग्रैजवेट से वर्ल्ड's most wanted terrorist बनने या फिर अमेरिका के लिए काम करते हुए अमेरिका के ही खिलाफ attack प्लान करने तक सब कुछ छोटे छोटे इवेंट से ड्राइव हुआ और इवेंचुली 9-11 का कारण बना और ऐसे ही छोटे छोटे इवेंट से बाद में हमारी और हमारी आसपास की दुनिया पर एक बड़ा impact देखने को मिले उन्हें scientific language में the butterfly effect का नाम दिया गया है butterfly effect तो दोस्तो butterfly effect साल 1960 में MIT यानि कि Massachusetts Institute of Technology के प्रोफेसर Edward Lawrence द्वारा दी गई chaos theory का concept है जिसके मुताबिक कई small events जिने हम ignore कर देते हैं वो बाद में एक result larger consequence का कारण बनता है जिसे explain करने के लिए सबसे ज़्यादा butterfly का example दिया जाता है जिसके नाम पर इस concept का नाम भी पढ़ा है अब इस example के मुताबिक एक छोटी butterfly के अपने punk को फटफडाने से भी दूर कहीं एक बड़ा तूफान आ सकता है इस पर एक famous movie वनी है जिसका नाम है The Butterfly Effect जिसमें दिखाया गया है कि कैसे life में कियेगे small changes हमारे पूरे future को बदल कर रख सकते हैं वैसे butterfly effect केवल theories और movies तक ही सिमीत नहीं है बलकि ये हमारे day to day life को भी effect करता है अब इसका real life effect जो हम measure कर पाते हैं वो हमें सबसे जादा weather pattern में देखने को मिलता है जहां pressure and temperature में थोड़ी से change का result कई बार एक बड़े dramatic weather change के रोप में देखने को मिलता है इसलिए weather forecasting के समय हर चोटी से चोटी detail को भी simulation में add किया जाता है सो जैसा कि मैंने वीडियो के शुरुआत में ही कहा कि कई small changes का result 9-11 attack भी हो सकता है या फिर 1914 में Austria के एक उत्तरादिकारी की गोली मारने से होई हत्या से human history की सबसे बड़ी world war 1 की शुरुआत भी जिसमें millions of लोगों की जान ले ली अभी सभी events में हमें butterfly effect देखने को मिलते हैं जहां कई small changes ने पूरी दुनिया के history बदल कर रख दी थी साल 1950 में Alan Turing ने butterfly effect को explain करते हुए लिखा था कि किसी एक पल में एक centimeter के अरबवे छोटे भाग में भी एक electron के थोड़े से displacement से एक साल बाद किसी इंसान के avalanche से मारे जाने या फिर बच कर निकलने का difference तैय हो सकता है In short, life कितनी unpredictable है इसका अंदाजा लगाना भी possible नहीं है किसी और की life का butterfly effect आपकी life और आपके परिवार की life में कब तूफान बनकर आ जाए आप इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते या फिर कब आपका ही कोई decision आपकी life को danger में डाल दे और आपकी जान तक ले ले इसका अंदाजा लगाना भी possible नहीं है और वैसे भी हम जो जिन्दगी जी रहे हैं वो किसी करिश में से कम नहीं है क्योंकि according to science आपकी या मेरी in short हमारी existence की probability 1 in it and to the power 2.7 million है now I don't know इसे pronounce कैसे करूँ but number जो आप अपनी screen पर देख सकते है न अब जो इस number की seriousness को नहीं समझे न उन्हें में बता दू कि इसमें 10 के पीछे almost 2.7 million zeros है और अगर आपको अभी भी ये number छोटा लग रहा है तो ये भी जान लो कि हमारे पूरे universe में total atoms का number ही 10 to the power 80 है जो दिखाता है कि हमारी ये life कितनी जादा rare है बट ये life आपके और मेरे पास कब तक है now I know इसका answer ना आपके पास है और ना ही मेरे पास in short इसकी कोई guarantee नहीं है कि आज आप जिन्दा है तो कल भी आप जिन्दा होंगे वैसे भी आजका life इतनी uncertainty से भरी होती है कि कब क्या हो जाए किसी कुछ पता ही नहीं होता पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि अगर आपको कुछ हुआ तो situation में आप पर dependent आपकी family का क्या होगा ऐसी situation में जहां आपकी पूरी family जानी कि आपके mom, dad अगर शादी हो गई है तो आपकी wife और अगर बच्चे हैं तूनकी education उपर से अगर आपने home loan या car loan लिया हुआ है तो ये सब आपकी monthly salary पर dependent होते हैं आपके बिना आपके घर की monthly heavy EMI, आपके बच्चों के school fees, आपके parents और wife के expenses कैसे manage होंगे I know ये काफी terrifying है और मैं भी कहीं बार इस बात को सोचकर ढर जाता हूँ And as I said कि मौत एक ऐसा scenario है जिसको कोई भी predict नहीं कर सकता, ये किसी भी उम्र में आ सकती है चाहे आप 20 के हो, 25 के हो, 30 के हो जा फिर 50 के ही क्यों नहीं हो But सवाल यहाँ पर ये है कि क्या ऐसा कोई solution है जिसमें हमारे बाद भी हमारी family और उनके expenses का खयाल रखा जा सके अब अगर आप भी इस पर research करोगे तो आपको भी मेरी तरह इसका एक ही जवाब मिलेगा और वो है term insurance Let's understand what is term insurance तो दोस्तों जैसे कि term insurance दो अलग-अलग शब्द से मिलकर बना है जिसमें term का मतलब है एक specific time period और insurance को हिंदी भासा में दीमा या रक्षा भी कहा जाता है जानी कि एक specific time period तक आपके परिवार को financially security देना बट कितने time period के लिए? वेल ये decision आपका है बट according to data, mostly term insurance 65 या फिजास ज़्यादा 75 एज तक ही beneficial होते हैं कि वो खुद अपनी earning से अपनी life को आगे बढ़ा सके इसलिए mostly इस time period पर आप उनका नहीं बलकि वो आपका खयाल रख रहे होंगे पर उससे पहले तक उन्हें आपके प्यार और आपके financial support की ज़रत होती है जो कि आपके जीते जीतों उनको मिल ही रहा है लेकिन आपके ना होने पर भी एक term insurance ये ensure करेगा कि आपके जाने के बाद आपके family survival के लिए परिशान ना हो आपके माता पिता को अपना बुढ़ापे का जीवन जीने में परिशानी ना हो और अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आपकी wife और आपके kids को आपके बिना financial problems का सामना ना करना पड़े बड़ देको reality तो ये है कि आज भी बहुत से Indians term insurance के benefits को नहीं समझते और इसका खामियाजा उनके बाद उनकी family को उठाना पड़ता है पर अब आपके मन में एक सवाल होगा कि how will term insurance secure my family's future तो इसके लिए पहले आपको decide करना होगा कि आपको कितने insurance cover की जरूरत है देखो number ऐसा होना चाहिए जो आपकी सभी existing liabilities को पूरा करें और उस amount से आपकी family आपके बिना भी अपने expenses 15 से 20 साल तक afford कर सके now for example अगर आपके annual income 12 लाग है वैसे यह सिर्फ example है यह income का number किसी के लिए 10 लाग भी हो सकती है किसी के लिए 5 लाग भी हो सकती है या फिर किसी के लिए उससे भी कम हो सकती है but income कम या ज़्यादा होने से calculation में इतना कोई फरक नहीं पड़ेगा आप अपनी annual income के according यह number calculate कर सकते है आपको बस try करना है कि आप अपनी annual income का 15 से 20 गुना insurance कवर ले जैसे कि अगर आपकी annual income 10 लाग है तब आपका term insurance कवर 1.5 से लेकर 2 करोड तक का होना चाहिए and you know कि term insurance का सबसे बड़ा benefit यह है कि आप इसे जितना जल्दी start करते है आपके लिए premium उतना ही सस्ता पड़ता है और जो भी आपका premium एक बार fix हो गया ना वो कभी भी change नहीं होगा चाहे भारत या दुनिया में कितना ही बड़ा inflation क्यों ना आ जाए कितना भी बड़ा pandemic क्यों ना आ जाए for example मेरे एक करोड के term insurance का monthly premium only 525 रुपय है और मैं कई सालों से यही premium पे कर रहा हूँ आगे भी इतनी premium पे करता जाओंगा जबकि आप policy लेने में जितना late करोगे आपका premium उतना ही जादा लगेगा इसके अलावा age health issues जैसे कई और चीजे हैं जिनके कारण आपके premium की amount उपर नीचे हो सकती है जिसे आप policy बजार पर भी जाकर compare कर सकते हैं अब जैसे कि जब मैं policy बजार पर जाकर वहाँ पर term insurance से रख करता हूँ तो मेरे सामने कुछ options आते हैं जिसमें मेरी salary and qualification related questions पूछे जाते हैं जिनने आप अपनी profile के मुताबिक answer दे सकते हैं यहां पर मेरे सामने अलग-अलग company के term insurance plan आते हैं जहां मुझे एक करोड का term insurance केवल 525 रुपए पर मन्त के premium पर मिलता है बट मेरा यहां पर यही suggestion है कि आप अपनी health related questions के बारे में बिलकुल honest रहें इसलिए मेरा सबसे अच्छा suggestion ही होगा कि आप इसके लिए सीधा term insurance लेते वक्त policy बजार के representative से call पर बात कर ले जो आपके हर एक सवाल का जवाब देंगे और अब आती है सबसे important question की बारी why should you buy term insurance online rather than offline देखो online term insurance लेने के कई benefits है जिसका सबसे बड़ा benefit तो यह है कि यहां आप offline agents की चिकनी चुपड़ी बातों में आये बिना policy बजार पर कई अलग-अलग company के term insurance plans को compare कर सकते हैं also आपको यहाँ पर 10% का discount भी देखने को मिल जाता है जिससे आपका policy लेते वक्त premium amount कम हो जाता है अब वैसे भी policy बजार पर सभी reputed brand ही listed होते हैं और इतने safe option आपको offline नहीं मिलने वाले उपर से देखो policy बजार के बजाए अगर किसी individual से आप offline term insurance लेते हैं तो इसकी कोई guarantee नहीं है कि आपका premium policy में जा भी रहा है या उसके जेब में जा रहा है बट policy बजार में आपको इस तरह की चिंता लेने की कोई जरुवत नहीं है क्योंकि यहां पर आपके और आपके agent के बीच की calls को security के लिए record किया जाता है online term insurance लेने का सबसे बड़ा benefit यह है कि policy बजार पर आपको काफी low premium मिल जाते हैं उपर से women's के लिए यहां और भी अच्छे plans देखने को मिल जाते हैं and lastly online term insurance लेना offline के मुकाबले काफी easy और safe होता है जिसमें आप खुद अपने term insurance policy का form भरते हैं ऐसे में आप make sure कर सकते हैं कि आपकी जरुवत के मुताबिक सभी boxes check हो तो अगर आपको अपनी family के security के लिए term insurance लेना है तो आप description में और pinned comment में दिये हुए policy बजार के link पर जाकर वहाँ पर अलग-अलग companies के term insurance को compare करते हुए अपने जरुवत के हिसाब से एक term insurance plan ले सकते हैं ये बस हम अपनी mental, peace और family के future के security के लिए डालते हैं तो उमीद इस वीडियो से आपने कुछ नया जरूर सीखा होगा अगर आप Osama bin Laden के उपर एक detailed वीडियो देखना चाहते हैं तो आप YouTube पर जाकर हमारे इस वाले चैनल को अभी जाकर subscribe करेना इसमें हम कुछ इसी तरह की वीडियो लेकर आते हैं जो आपको काफी जादा पसंद आएंगे अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आए और इससे आपको कुछ नया सीखने को मिला तो इस वीडियो को like करके जाना और अपने friends और family साथ जरूर share करना मैं मिलता आपको नेक्शन एपिसोड के साथ तब तक लिए बाई जयाएद